बेलो आउले की पत्लियां तो होते हैं कुछ आउले की पत्लियां हमें तोड़ ली हैं अब इसमें स्वाधा नुचार सेंधा नमक थोड़ा सा काला नमक डालती है जबाकार का थोड़ा तुकड़ा डालेंगे और सफेद मिर्च डालेंगे और इसको पीस लेते हैं आउले की पत्ती की चटनी तैयार कर ली है इस चटनी को दही में डालेंगे और मिक्स कर लेंगे तैयार इसमें थोड़ी सी गुल्डी डालते हैं दावत करने के लिए गुलगप्पे तयार है आउले की पत्ती की चट्नी डाल का बनाने से ये दावत के साथ दवावी बन जाती है क्योंकि आउले की पत्ती पेट से सम्मंधित बीमारियों को ठीक करती है इसलिए ये दावत भी है और दवावी है बाई